नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हो? तो दोस्तों काफ़ी दिनों से वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि कुछ ऑफिशियल अर्जेंट वर्क आ गया था जिसकी वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। लेकिन दोस्तों अब वो पूरा हो चुका है और आपके लिए मैं अपडेट लेके आ गया हूँ। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले Railway Technician के बारे में जो अपडेट आई है कुछ दिन पहले, उसको मैं बताऊंगा। बहुत सारे लोगों को मालूम भी होगा, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनको अभी ये अपडेट नहीं मालूम है। साथ में दोस्तों RTI संबंधित से भी मैं आपको अपडेट देने वाला हूं, क्योंकि RTI मैंने Chennai में भी लगाई थी और मुंबई में और एक बिलासपुर में। तो दोस्तों बिलासपुर का तो पहले ही वीडियो अपलोड कर दिया गया था, लेकिन मुंबई का भी हो गया था। तो मुंबई में असिस्टेंट लोको पायलट से संबंधित Total form की जानकारी जो है रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई ने दी थी, लेकिन टेक्नीशियन के बारे में जानकारी नहीं दी थी और उस RTI application को रेलवे भर्ती बोर्ड Secunderabad में ट्रांसफ़र कर दिया गया था टेक्नीशियन से संबंधित जानकारी के लिए। लेकिन दोस्तों Secunderabad से RTI का Reply जो है वो आ चुका है और वो क्या अपडेट है उससे संबंधित वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ में दोस्तों RTI जो मैंने लगाई थी Chennai बोर्ड में, उससे भी संबंधित क्या अपडेट है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कि RTI से जवाब जो आता है Chennai का उसके बारे में ही बताएं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों रेलवे भर्ती बोर्ड से जो टेक्नीशियन संबंधी अपडेट आई है उसको मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे कि फ़ोटो और सिग्नेचर के बारे में कहा गया था कि जो कुछ एप्लीकेंट ऐसे हैं जिन्होंने ग्रेड वन सिग्नल मेंटेनर का और अन्य जो कैटेगरीज टेक्नीशियन ग्रेड थ्री के अंतर्गत थे उसको फॉर्म फिलअप किया था, तो उसमें फ़ोटो और सिग्नेचर जो है दोस्तों वो स्टैंडर्ड नहीं है, मतलब जो मांगा गया था उसके अनुरूप नहीं है। तो फ्रेश पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर को जो है उसके मानक के अनुसार जो है फिर से अपलोड करने का रेलवे के द्वारा अपडेट दिया गया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसके लिए ईमेल और एसएमएस आपको मोबाइल में रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर है और ईमेल है उस पर प्राप्त होगा, आप उसको ध्यान में रखिएगा। और जैसे ही आपको अगर प्राप्त होता है इसका मतलब है कि आपका फ़ोटो और सिग्नेचर सही नहीं है रेलवे के मानक के अनुसार जो वहाँ पे मांगी गई है। तो दोस्तों इसके लिए आपको लॉगिन करके जो वेबसाइट है R R B applied dot G O V dot in है, वहाँ पर आप जा करके अपना जो भी जानकारी है भर के जो है फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर को दोबारा अपलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इसके लिए लिंक जो अवेलेबल होगा दोस्तों वो तीन जून से स्टार्ट हो जाएगा और ये चलेगा सात तारीख तक, यानी सात जून को समाप्त हो जाएगा। ठीक है, तो आप इसके दौरान जो है अपने फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं, फिर से उसको सही कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद अगर आपको करना होगा तो नहीं हो पाएगा क्योंकि जो है सात तारीख को लास्ट डेट है। तो दोस्तों रिजेक्शन फॉर्म ना हो इसके लिए आपको ये ध्यान देने की आवश्यकता है और ये सिर्फ उन्हीं लोगों को अपडेट करना है जिनको एसएमएस या ईमेल में रेलवे भर्ती बोर्ड के द्वारा जो है लिंक प्राप्त होता है तब, ठीक है। तो ये रेलवे के द्वारा अपडेट टेक्नीशियन के रिगार्डिंग दिया गया था। अब हम दोस्तों बात करेंगे RTI की। तो दोस्तों रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई के द्वारा एलपी के Total form की संख्या बताने के बाद जो है टेक्नीशियन संबंधी जानकारी के लिए आर rrb secunderabad को ट्रांसफ़र कर दिया था RTI एप्लीकेशन। तो वहीं से दोस्तों इसका स्टेटस जो है वो प्राप्त हो गया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या कहा गया है। तो देखिए यहाँ पे जो बताया गया है यहाँ कि जो मैंने डाला था RTI उसके रिगार्डिंग में ये रिक्वेस्ट जो है वो डिस्पोज ऑफ हो गया है और, और ये जो हुआ था वो तेईस तारीख को ही आ, हो गया था। तो देखिए क्या था यहाँ पे कि जो क्वेश्चन मैंने पूछे थे कि Total form assistant loco pilot में कितना डाला गया है रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई में, तो उसका तो रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई ने जवाब दे दिया था। तो यहाँ पर टेक्नीशियन संबंधी जानकारी के लिए वो जो फॉरवर्ड किया गया था एप्लीकेशन को rrb secunderabad में रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई के द्वारा, तो यहाँ देखिए कि लिखा है कि क्वेश्चन वन एंड टू जो मैंने पूछे थे, inform that the process of selection under progress, ठीक है, the number of applications received is sensitive information and may be disclose after the final selection of candidates and completion upon receipt of specific request under RTI। यानी दोस्तों यहाँ पर साफ कर दिया गया है रेलवे भर्ती बोर्ड सिकंदराबाद के द्वारा कि जो है ये जो है प्रोसेस की रिक्रूटमेंट प्रोसेस जारी है और ये सेंसिटिव है और इससे संबंधित अभी जानकारी जो है वो नहीं दी जा सकती। हालांकि दोस्तों कुछ बोर्ड्स हैं जिन्होंने RTI का सही तरीके से जवाब दिया है और बताया है उन्होंने, लेकिन आ, कुछ बोर्ड जो हैं वो बिल्कुल ही नहीं जानकारी दे रहे हैं और यहाँ पर भी सिकंदराबाद ने इनकार कर दिया है जानकारी देने से। अब दोस्तों बात कर लेते हैं रेलवे भर्ती बोर्ड Chennai की। तो दोस्तों मैंने Chennai में भी RTI लगाई थी और जो Chennai में मैंने एप्लीकेशन RTI का लगाया था उसको भी रेलवे भर्ती बोर्ड सिकंदराबाद में ट्रांसफ़र कर दिया गया था नए रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद सत्रह पाँच को जो है रिसीव हुआ था उनको और रेलवे भर्ती बोर्ड सिकंदराबाद को, ठीक है। इसके बाद जो डेट ऑफ एक्शन उसी दिन लिया गया था और जो सीपीओ का यहाँ पर नाम दिया गया है तो उनको ट्रांसफ़र कर दिया गया है। लेकिन दोस्तों अभी तक इसका अपडेट नहीं आया है। और जैसा कि आपको मैंने पहले बताया कि रेलवे भर्ती बोर्ड मुंबई के द्वारा भी R R B R R B Secunderabad को ही भेजा गया था और जानकारी के लिए, तो उन्होंने वो जानकारी उस तरह से नहीं दिया। और अभी Chennai बोर्ड के द्वारा भी सिकंदराबाद बोर्ड में जो है वो एप्लीकेशन को फॉरवर्ड कर दिया गया है। अब पता नहीं किस कारण से जो भी RTI है वो सिकंदराबाद में क्यों जा रहा है, ये तो पता नहीं चल पाया है। लेकिन दोस्तों अब यहाँ से Reply जो है अब लगभग जो है आना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि पहले भी नहीं आया तो अभी लगता है कि अभी Reply इसका नहीं ही आएगा। लेकिन दोस्तों अगर आता है, ठीक है, तो मैं आपको ज़रूर अपडेट दूंगा, क्योंकि अभी RTI लगाए हुए कम से कम जो है काफ़ी दिन हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो अब Reply आने की उम्मीद है और जो भी Reply आएगा उसके बारे में मैं थोड़ा आपको जानकारी ज़रूर दूंगा, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी अपडेट आपको मैंने दे दी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी अन्य अपडेट्स के साथ, जॉब अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।